अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ आलू गोभी और मटर की रेसिपी। सर्दी का सीज़न है, आलू गोभी किसके घर पर नहीं बनती है, सभी बनाते हैं। लेकिन आज जो मैं आपको तरीका बताने वाली हूँ ये बहुत आसान और सिंपल तरीका है और टेस्ट में बहुत ही लाजवाब है। इसमें ना हम कोई मसाले डालेंगे और ना ही पानी डालेंगे, बहुत ही सिंपल तरीके से बनाने वाले हैं। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें। तो चलिए इसकी रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने आलू और गोभी को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट ली है। तो यहाँ पर तेल गरम हो गया है, कढ़ाई में मैंने तेल गरम कर ली है। इसमें आलू को डाल देंगे। तो आलू को मैंने पहले से वॉश करके अच्छी तरह से इसका पानी को सुखा लिया था, नहीं तो जब तेल में डालते हैं तो बहुत ज़्यादा छींटे आते हैं, इसमें आपके हाथ में भी छींटे पड़ सकते हैं। तो आलू में थोड़ा सा नमक डालेंगे और इसको फ्राई कर लेंगे गोल्डन कलर आने तक के। तो मीडियम आंच पर मैंने इसको गोल्डन फ्राई कर ली है, जिससे कि हमारा आलू सेवेंटी टू एटी परसेंट तक कुक हो जाता है फ्राई करते वक्त ही। तो अब इसको साइड में रख लेते हैं निकाल कर। तो अब यहाँ पर मैंने प्याज को कट कर ली है, बहुत ज़्यादा बारीक भी नहीं करना, बहुत ज़्यादा बड़ा पीस भी नहीं रखना है प्याज का, बस मीडियम साइज तरह से कट कर लेंगे। और इसको भी हल्का सा गोल्डन कलर आने तक के पका लेंगे। मेरा थोड़ा ज़्यादा गोल्डन हो गया क्योंकि मैं कुछ काम कर रही थी तो छोड़ दिया था मैंने इसको, तो आपको ध्यान देना है। तो अभी गोभी को भी मैंने डाल दिया है इसमें और गोभी को डालकर अच्छी हाई फ्लेम में हम इसको भून लेंगे दो से तीन मिनट तक के। तो गोभी का जो भी कच्चापन रहता है इससे निकल जाता है और अच्छा टेस्ट भी आता है और कलर भी बहुत अच्छा आ जाता है इसमें। अब यहाँ पर मैं चिली फ्लेक्स डाल रही हूँ, कूटी हुई लाल मिर्च। अगर आपके पास कूटी हुई लाल मिर्च ना हो तो आप सूखी मिर्च डाल दें। जब आप प्याज को फ्राई करते हैं तो उस टाइम पे आप सूखी मिर्च को कट करके डाल सकते हैं। तो मैंने इसमें नमक भी डाल दिया है। हमने पहले आलू में भी नमक डाला था, तो इसमें अभी नमक आप अपने हिसाब से डालें। तो मटर को भी डाल देंगे इसमें। मटर को डालकर भी अच्छी तरह से भून लेंगे एक मिनट तक। अब यहाँ पर मैंने प्याज टमाटर डाल दी है। टमाटर को भी बारीक बारीक पतले पतले पीस में कट करना है। आप अपने मनपसंद कोई भी हिसाब से काट सकते हैं इसको, छोटा या बड़ा, लंबे पीस या फिर छोटे पीसेस में। तो टमाटर डालने के बाद मैंने इसको ढक्कन लगाकर धीमी आंच पर पका लिया है। फ्लेम को हमें स्लो रख देना है। अब धीमी आंच पर रखकर हमने इसको पकाया है। तो टमाटर का जो भी एक्स्ट्रा पानी छूटता है उसी से हमारा गोभी गल जाता है। तो देखिए हमें तीन से चार मिनट होने तक के इसको ढककर पकाना है और मिनट मिनट में हमें इसको थोड़ा चेक कर लेना है। जैसे ही हमारा दो से तीन मिनट होगा हम इसको एक बार ढक्कन हटाकर इस तरह से चला लेंगे, नहीं तो नीचे से जल जाएगी और ऊपर से कच्चा रहेगा।
तो अब यहाँ पर हमारा गोभी आधे से ज़्यादा पक चुका था, तो मैं अब इसमें आलू ऐड कर रही हूँ, जो आलू को हमने फ्राई करके रखा था साइड में। आलू को डालकर अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और हमारा आलू अभी थोड़ा बाकी था पकने को, क्योंकि हमने सेवेंटी टू एटी परसेंट उसको कुक किया था। तो फिर से इसको गला लेंगे, तो जो गोभी भी बचा था हमारा गलने को, वो साथ में ही इसमें पक जाएगा। तो मैंने इसको फिर से ढक्कन लगाकर दो से तीन मिनट तक के पका लिया है। अब शायद हमारा आलू और गोभी दोनों पक चुका है, एक बार चेक कर लें। अगर गल जाएगा तो उसके बाद हम इसमें हरा धनिया डाल देंगे। हरा धनिया डालने से बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है और सर्दियों में तो हरा धनिया बहुत खुशबूदार होती है, तो इसे आप ज़रूर डालें। बस देखिए हमारी आलू गोभी की रेसिपी बनकर तैयार हो गई है। तो अब इसको सर्व कर लेते हैं। तो ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है रोटी के साथ, तो मैं भी इसे रोटी के साथ सर्व कर रही हूँ। आप चाहे तो दाल चावल के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो देखिए हमारी बहुत ही आसान सी रेसिपी बनकर तैयार हो गई है। ना इसमें कोई मसाले डाले हमने, ना कोई पानी डाला है। तो बहुत खाने में टेस्टी लगती है ये। आप भी ज़रूर ट्राई करें इसे एक बार। मेरी वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में और एक मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। जब तक आप अपना और अपने घर वालों का ख्याल रखें और मेरी इस रेसिपी को बनाकर एंजॉय करें। Thanks for watching.